नमस्कार साथियों, वैसे अभ्यर्थी जिनका एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है 12 जून के बाद, उनके लिए ये सेशन काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आज के इस वीडियो से आपके एग्जाम के अंदर दो से तीन नंबर के क्वेश्चन डेफिनेटली बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को। सबसे पहले अनुच्छेद की बात करें फ्रेंड्स, तो हमारे मूल संविधान के अंदर जो है वो टोटल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, लेकिन वर्तमान में अनुच्छेदों की संख्या साढ़े चार सौ से भी अधिक हो चुकी है। मूल रूप से अभी भी तीन सौ पंचानवे ही अनुच्छेद है, लेकिन इसमें क ख घ जोड़ा गया है। जोड़ने की वजह से वर्तमान में साढ़े चार सौ से भी अधिक अनुच्छेद हो चुके हैं। सबसे पहले अनुच्छेद की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो अनुच्छेद वन के अंदर जो है वो कहा गया है कि भारत राज्यों का संघ है। आपसे अनुच्छेद एक पूछे, भाग एक पूछे, अनुसूची एक पूछे, तो आपको आंसर करना होगा कि भारत राज्यों का संघ है। इसका मतलब है कि भारत 28 राज्य और आठ केंद्र शासित देशों आठ केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर के एक संघ का निर्माण करता है। वहीं अनुच्छेद दो की बात करें फ्रेंड्स, तो नए राज्य का निर्माण, उसकी स्थापना के विषय में वर्णन है। वहीं तीन की बात करें तो आपका नए राज्य का नाम, इसका क्षेत्र और निर्माण की प्रक्रिया के बारे में वर्णन करता है। अब पाँच से ग्यारह की बात करें फ्रेंड्स, तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के अंदर नागरिकता का उल्लेख है, जो कि भाग टू के अंदर है, ठीक है। अब देखिए भाग थ्री के अंदर जो अनुच्छेद बारह से पैंतीस है, इसमें मौलिक अधिकार का वर्णन है। इससे संबंधित मैंने सारे अनुच्छेदों को मौलिक अधिकार में पढ़ा दिया है फ्रेंड्स, तो आप जाकर के उसे प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। हालांकि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दिया है, तो वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। भाग फोर के अंदर भी आपका नीति निर्देशक तत्व है, जिसमें छत्तीस से इक्यावन तक लेकर के अनुच्छेद है। इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना दिया है, तो आप जाकर के प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। वहीं भाग फोर के अंदर अनुच्छेद भाग फोर का का के अंदर और अनुच्छेद इक्यावन के का के अंदर जो है वो मुख्य रूप से मौलिक कर्तव्य का वर्णन किया गया है, जो कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को आज देख लेते हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति की बात करते हैं और इससे संबंधित प्रमुख अनुच्छेदों को देखते हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति से बावन नंबर अनुच्छेद को याद करना है। इसमें राष्ट्रपति के पद का वर्णन है, जबकि तिरपन में उनके शक्ति और कार्य। आप खुद ही सोचे फ्रेंड्स, एक सीरियल में आपको याद करना है। जैसे आप पद पे बैठ गए, फिर आपको अपना शक्ति और कार्य याद करना होगा कि भाई आपको शक्ति और कार्य क्या दिया गया है। उसके बाद आपका निर्वाचन का प्रक्रिया, ठीक है। ये तीन आप एक साथ याद कर लें, हो, हो जाएगा याद फ्रेंड्स। बावन में आपका पद हो गया, तिरपन में आपका कार्य और शक्ति हो गया, चौवन के अंदर निर्वाचन हो गया। इकसठ के अंदर महाभियोग की प्रक्रिया। महाभियोग में मैं बता दूं फ्रेंड्स कि चौदह दिन पहले जो है वो राष्ट्रपति को सूचित करना पड़ता है कि आपके ऊपर महाभियोग लाया जा रहा है, ठीक है। वहीं बहत्तर के अंदर जो है वो क्षमादान की शक्ति है, मतलब कोई अपराध करता है तो राष्ट्रपति के हाथ में ये वीटो पावर होता है कि उसे क्षमादान दे सकता है, ठीक है। पचासी के अंदर बात करें तो लोकसभा का विघटन है और एक सौ तेईस के अंदर जो है वो अध्यादेश है। देखिए फ्रेंड्स, अध्यादेश का मतलब होता है कि मान लीजिए लोकसभा और राज्यसभा का काल नहीं चल रहा है, तो ऐसी स्थिति में कोई कानून अनिवार्य हो चुका है तो जो राष्ट्रपति है वो लोकसभा और राज्यसभा दोनों की शक्तियों का अकेले खुद प्रयोग कर लेता है और अध्यादेश ला लेता है और एक मतलब नया कानून बना लेता है, ठीक है, ज़रूरत के हिसाब से। वहीं 143 की बात करें फ्रेंड्स तो 143 के अंदर जो है वो राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है किसी आ, मामले के अंदर, किसी कानून के अंदर, लेकिन ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि सलाह मानने के लिए वो बाध्य नहीं है। तो चलिए फिर से एक बार रिकॉल कर लेते हैं। बावन में पद है, तिरपन में शक्ति एवं कार्य है, चौवन में उनका निर्वाचन है, इकसठ में उनके ऊपर महाभियोग है, बहत्तर में क्षमादान की शक्ति है, पचासी में लोकसभा का विघटन, एक सौ तेईस के अंदर अध्यादेश और 143 के अंदर सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेंगे, लेकिन इनको मानने के लिए बाध्य नहीं होंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति से बात करें तो इससे आपको दो अनुच्छेद याद करना है, एक अनुच्छेद नंबर तिरसठ और एक अनुच्छेद नंबर चौंसठ, ठीक है। तिरसठ की बात करें फ्रेंड्स तो उपराष्ट्रपति के पद के विषय में वर्णन है और चौंसठ की बात करें फ्रेंड्स तो ये राज्यसभा के सभापति होते हैं। वास्तविक रूप में जो उपराष्ट्रपति होते हैं उनका सैलरी भी उपराष्ट्रपति के पद के लिए नहीं मिलता है, बल्कि राज्यसभा के सभापति के पद के लिए मिलता है। तो तिरसठ और चौंसठ याद हो गया होगा, पद और राज्यसभा के सभापति। अब आपको प्रधानमंत्री के विषय में याद करना है दो अनुच्छेद, एक चौहत्तर और एक पचहत्तर। तो चौहत्तर में मंत्री परिषद का उल्लेख है, वहीं पचहत्तर की बात करें फ्रेंड्स तो प्रधानमंत्री का उल्लेख है, ठीक है। अब चलिए संसद के विषय में याद करना है तो संसद में आपको केवल तीन अनुच्छेद याद करना है, सेवेंटी नाइन, एटी और एटी वन। तो सेवेंटी नाइन संसद को उल्लेख करता है, एटी जो है वो राज्यसभा को और एटी वन जो है वो लोकसभा को। देखिए राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है जबकि लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। तो कौन पहले आएगा, उच्च वाला ना पहले आएगा। तो सबसे पहले 79 के बाद कौन आ जाएगा, 80 राज्यसभा और फिर 81। तो तीनों आप एक सीरियल में याद कर लें, सबसे पहले संसद, उसके बाद जो उच्च सदन होगा, फिर जो निम्न सदन होगा, ठीक है। तो राज्यसभा और फिर लोकसभा, ठीक है, 79, 80 और 81। उम्मीद करते हैं याद हो गया होगा। उसके बाद सौ नंबर अनुच्छेद को याद करते हैं तो अध्यक्ष को निर्णायक मत, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ से मान लीजिए कि कोई विधेयक बन गया है, मतलब कोई कानून के वोटिंग हो रहा है, ऐसी स्थिति में फिफ्टी फिफ्टी मत हो गए हैं, बराबर मत हो गए हैं, और बराबर मत होने की स्थिति में अध्यक्ष जो है वो निर्णायक मत देने का अधिकार रखता है और बिल को पास कर, करवाने का अधिकार रखता है, ठीक है। वहीं 105 की बात करें फ्रेंड्स तो संसद को विशेषाधिकार से संबंधित ये है और 108 जो है वो संयुक्त अधिवेशन, मतलब लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के संबंध में है। देखिए संयुक्त अधिवेशन की बात करें तो बुलाता राष्ट्रपति है, लेकिन इसकी अध्यक्षता जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, ठीक है। फिर मैं फिर से रिकॉल करवा दूं कि बुलाता कौन है, राष्ट्रपति, और इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, तो लोकसभा के सभापति करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स 110 और 117 को आपको एक साथ याद करना है। 110 जो है वो धन विधेयक से संबंधित है, वहीं 117 जो है वो वित्त विधेयक से संबंधित है। 110 धन विधेयक, 117 वित्त विधेयक। वहीं 112 और 116 आप एक साथ याद कर सकते हैं। 112 बजट से संबंधित है और 116 लेखानुदान से है। देखिए बजट के अंदर मान लीजिए कि बजट का सारा पैसा खत्म हो जाता है, बजट जो है जनरली फरवरी के अंतिम सप्ताह में आता है और बजट का मान लीजिए पैसा खत्म हो जाता है साल भर के अंदर, तो ऐसी स्थिति में जो है लेखानुदान के माध्यम से पैसा निकाला जाता है और खर्च किया जाता है, ठीक है।
अब देख लेते हैं फ्रेंड्स सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित प्रमुख अनुच्छेद। तो सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित यदि आपको याद करना है तो 124 के माध्यम से आप याद कर सकते हैं। 124 के अंदर गठन का उल्लेख है। 131 के अंदर जो है वो एससी का यानी सुप्रीम कोर्ट का मूल आरंभिक अधिकार है। वहीं 137 के अंदर बात करें तो न्यायिक पुनर्विलोकन है, मीन्स किसी प्रकार का वो जजमेंट दे देता है तो ऐसी स्थिति में अपने जजमेंट के ऊपर वो पुनः पुनर्विलोकन कर सकता है, मतलब पुनः उसको जाँच पड़ताल कर सकता है और यदि उसमें कुछ गलती पाया जाता है तो उसमें पुनः सुधार भी कर सकता है। वहीं 143 की बात करें फ्रेंड्स तो ये हमने राष्ट्रपति में भी देखा था कि ये राष्ट्रपति को सलाह दे सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति इनके सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है, ठीक है। और अगला आपको देखना है एक महान्यायवादी और एक देखना है आपको कैग, ठीक है। तो महान्यायवादी का उल्लेख जो है वो छिहत्तर के अंदर है, वहीं कैग का 148 के अंदर। देखिए महान्यायवादी क्या होते हैं, तो महान्यायवादी जो है वो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि देश के सबसे बड़े वकील होते हैं, ठीक है, जो कि जो कि मुख्य रूप से सरकार के वकील होते हैं। आ, सरकार के विरोध में कोई अगर उनके अगेंस्ट में किसी प्रकार के कोई केस करता है या फिर किसी प्रकार का विवाद होता है तो सरकार की ओर से वकालत करने का जो जिम्मा होता है वो महान्यायवादी का ही होता है। वहीं 148 के अंदर कैग है, यानी controller and auditor general of India. तो कैग के अंदर जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक होते हैं, इनका मुख्य काम होता है कि जो बजट का पैसा खर्च होता है उसका देख रेख करना, मतलब खुलासा करना कि भाई पैसा सही जगह पे खर्च हुआ है कि नहीं। जैसे two G X two G spectrum हुआ, थ्री जी स्पेक्ट्रम हुआ, ये सब का जितना भी घोटाला हुआ था इनके विषय में कैग ही उजागर किए थे, ठीक है। तो ये दोनों याद हो गया होगा। उसके बाद राज्यपाल को देख लेते हैं। राज्यपाल और राष्ट्रपति को आप एक बार कंपेरिजन कर सकते हैं फ्रेंड्स। एक सौ बावन के अंदर राज्यपाल का परिभाषा है, एक सौ तिरपन के अंदर राज्यों के राज्यपाल है, एक सौ चौवन के अंदर इनका शक्तियों का वर्णन, वहीं एक सौ पचपन में निर्वाचन और इकसठ जो है क्षमादान है, ठीक है। हालांकि राज्यपाल से प्रश्न नहीं आएंगे, आप ना के बराबर यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन एक बार आप देख सकते हैं, ठीक है। अब मंत्रिपरिषद को देख लेते हैं। देखिए ये मंत्रिपरिषद आपका लोकसभा और राज्यसभा वाला नहीं है, मतलब केंद्र वाला नहीं है जो चौहत्तर पचहत्तर था, ये राज्य के अंदर जो मंत्रिपरिषद होता है वो है, ठीक है। तो एक सौ तिरसठ आप याद कर सकते हैं यहाँ से मंत्रिपरिषद, एक सौ चौंसठ मुख्यमंत्री और एक सौ पैंसठ महाधिवक्ता। जैसे केंद्र के अंदर आपका महान्यायवादी होता है, वैसे राज्य के अंदर जो है वो महाअधिवक्ता का पद होता है, ठीक है। ये भी राज्य सरकार के वकील होते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स राज्य विधानमंडल की बात कर लेते हैं। जैसे कि वहाँ पे हम लोगों ने देखा था 79, 80 और 81, उसी प्रकार से यहाँ पे आपको देखना है एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर, सत्तर, ठीक है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ से आप याद कर लीजिएगा एक सौ अड़सठ यहाँ पे विधानमंडल होगा, एक सौ उनसठ की बात करें तो विधान परिषद का गठन और समाप्ति, ठीक है। एकदम सेम आपको याद करना है, वहाँ भी सेम ही था। आप देखे थे कि 79 के अंदर जो है वो संसद है, 80 के अंदर आपका विधान सॉरी फ्रेंड्स 79 के अंदर संसद है, 80 के अंदर आपका जो है वो राज्यसभा है और 81 के अंदर जो है आपका लोकसभा है। इसी प्रकार से यहाँ भी आपको याद कर लेना है कि एक सौ अड़सठ के अंदर विधानमंडल होगा, एक सौ उनसठ के अंदर आपका विधान परिषद होगा, वहीं 170 के अंदर विधानसभा की संरचना होगी, ठीक है। और 171 के अंदर जो है वो विधान परिषद की संरचना। तो सेम वहाँ से आप कंपेरिजन करके याद कर सकते हैं, काफ़ी ईजी है। 79, 80, 81, वहीं एक सौ अड़सठ, एक सौ उनहत्तर और 170, ठीक है फ्रेंड्स। अब देख लेते हैं हाई कोर्ट के विषय में, उच्च न्यायालय के विषय में। तो इसमें से तीन अनुच्छेद आपको याद करना है, तीनों अनुच्छेद आपको याद हो जाएंगे। 214 के अंदर जो है वो राज्यों के लिए हाई कोर्ट है, वहीं 216 के अंदर इनका गठन के विषय में वर्णन है, और 231 के अंदर जो है वो दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट यानी एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, ठीक है। अब अगला देखते हैं फ्रेंड्स, केंद्र और राज्य से संबंधित प्रमुख कुछ अनुच्छेद। तो केंद्र और राज्य से संबंधित प्रमुख अनुच्छेद की बात करें तो दो सौ उनचास के अंदर जो है वो राज्य सूची पर केंद्र द्वारा कानून है, मतलब जो राज्य सूची के विषय होते हैं उनके द्वारा केंद्र सरकार के द्वारा भी कानून बनाया जा सकता है। वहीं दो सौ बासठ तो आपको याद ही होगा, नदी जल विवाद है। वहीं दो सौ तिरसठ जो है वो अंतर्राज्यीय परिषद है। दो सौ छियासठ संचित निधि और दो सौ सड़सठ आकस्मिक निधि। संचित निधि के माध्यम से ही बहुत सारे पेमेंट किए जाते हैं, जैसे राष्ट्रपति का सैलरी हो गया, ये सब पेमेंट जो है वो संचित निधि से ही किए जाते हैं। और दो सौ सड़सठ आकस्मिक निधि, ठीक है। वहीं फ्रेंड्स दो सौ अस्सी की बात करें तो ये वित्त आयोग है और तीन सौ बारह जो है वो अखिल भारतीय सेवा, जबकि तीन सौ पंद्रह के अंदर यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है। तीन सौ बारह के अंदर ही जो है वो अखिल भारतीय सेवा है, जिसके अंदर तीन प्रकार के पद आते हैं, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, आगे आपका निर्वाचन आयोग से संबंधित है जो कि तीन सौ चौबीस अनुच्छेद है। अब देखते हैं फ्रेंड्स एससी, एसटी और आंग्ल भारतीयों से संबंधित प्रमुख अनुच्छेद। तो फ्रेंड्स आप तीन सौ तीस और तीन सौ बत्तीस को एक साथ याद कर सकते हैं। तीन सौ तीस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में जो एससी एसटी के लिए पद है वो आरक्षित है। वहीं तीन सौ बत्तीस की बात करें फ्रेंड्स तो विधानसभा के अंदर जो है वो एसटी और एससी और एसटी के लिए पदों का आरक्षण है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद हो गया होगा, तीन सौ तीस और तीन सौ बत्तीस। तीन सौ तीस में लोकसभा में एस सी एस टी के लिए पदों का आरक्षण, वहीं तीन सौ बत्तीस में विधानसभा के अंदर एस सी और एस टी के पदों के लिए आरक्षण, ठीक है। अब आपको याद करना है तीन सौ इकतीस और तैंतीस, ठीक है। तीन सौ इकतीस और तैंतीस भी आप याद कर लें, काफ़ी ईजी है। तीन सौ इकतीस के अंदर लोकसभा में आंग्ल भारतीयों के लिए पदों का आरक्षण, वहीं तीन सौ तैंतीस के अंदर विधानसभा में आंग्ल भारतीयों के लिए पदों का आरक्षण। तो तीन सौ तीस और बत्तीस एक साथ, जबकि तीन सौ इकतीस और तीन सौ तैंतीस भी आप एक साथ याद कर लें, ठीक है। तीन सौ इकतीस में लोकसभा में आंग्ल भारतीयों के लिए पदों का आरक्षण, वहीं तीन सौ तैंतीस में विधानसभा के लिए भी आंग्ल भारतीयों का पदों का आरक्षण, ठीक है। अब देखिए आप यहाँ से तीन सौ पैंतीस याद करें, तीन सौ पैंतीस के अंदर भी आप याद कर सकते हैं फ्रेंड। तीन सौ पैंतीस के अंदर बात करें फ्रेंड्स तो इसके अंदर जो है वो प्रमुख सेवा, प्रमुख पद, मतलब जितने भी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं उनके अंदर एस सी एस टी का आरक्षण के विषय में उल्लेख करता है। वहीं तीन सौ अड़तीस के अंदर जो है वो एस सी आयोग और तीन सौ अड़तीस के का के अंदर जो है वो एस टी आयोग और तीन सौ चालीस के अंदर जो है वो ओ बी सी आयोग। तो तीनों याद कर ले एक साथ में, ये दोनों और एक आपका ये तीन सौ चालीस, तीन सौ अड़तीस एस सी आयोग, तीन सौ अड़तीस का का एस टी आयोग और तीन सौ चालीस जो है वो ओ बी सी आयोग से संबंधित है, ठीक है। वहीं फ्रेंड्स राज्यसभा की बात कर लेते हैं। राज्यसभा से प्रमुख अनुच्छेद आपका है अनुच्छेद 343 की बात करें तो ये हिंदी भाषा के विषय में वर्णन करता है। आपात उपबंध से आप तीन अनुच्छेद याद कर लें, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ठीक है। तीन सौ बावन जो है वो राष्ट्रीय आपात को उल्लेख करता है, तीन सौ छप्पन जो है वो राष्ट्रपति शासन को। वहीं फ्रेंड्स 360 जो है वो वित्तीय आपात को। तो काफ़ी इजी याद करना है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। पहले राष्ट्रीय आपात लगेगा, फिर राज्य के अंदर आपात लगेगा और किसी प्रकार का समस्या हो जाए तो फिर वित्तीय आपात लगेगा। हालांकि फ्रेंड्स अभी तक हमारे देश में वित्तीय आपात नहीं लगा है, ठीक है। तो तीनों आप याद कर लें, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। पहले देश में आपात लग सकता है, फिर राज्य में और फिर वित्तीय आपात। उसके बाद संविधान संशोधन से दो अनुच्छेद आपको याद कर लेना है, तीन सौ अड़सठ और तीन सौ सत्तर। तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन हो गया और तीन सौ सत्तर के अंदर जो जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था वो तो अब समाप्त कर दिया गया। तो आपको तीन सौ सत्तर तो याद करने की जरूरत है नहीं, तीन सौ अड़सठ आप याद कर लें। संविधान संशोधन कहाँ से लिया गया है तो ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।